Hello guys, welcome to Aayat study. आज अपन न्यू चैप्टर स्टार्ट करते हैं पॉलिनोमियल्स। तो इसमें सबसे पहले अपन इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे, पॉलिनोमियल्स क्या होते हैं। तो polynomials is a string of variable and number. Polynomial is a string of variable and number. अब इसमें अपन ये देखेंगे वेरिएबल क्या होता है और नंबर क्या होता है अपना। तो अपनी जनरल इक्वेशन होती है a x square plus b x plus c. यहाँ पे ए बी और सी ये अपने नंबर हैं, ए बी सी ये अपने नंबर हैं और एक्स वेरिएबल। अब जैसे अपन ने एक एग्जांपल लिया यहाँ पे two x cube minus five x square plus two x plus five. अब यहाँ पे टू एक्स क्यूब और five x square, two x और फाइव ये अपनी टर्म्स है। अब इसमें जैसे टू एक्स क्यूब है, टू एक्स क्यूब, इसमें ये टू क्या है, ये अपना कोफिशिएंट है, कोफिशिएंट, और एक्स अपना वेरिएबल और पावर थ्री एक्सपोनेंट। अब इनकी सबकी अपन कंडीशंस पढ़ेंगे। कोफिशिएंट में क्या कंडीशन है अपनी, इसमें है एनी रियल नंबर, इसमें कोई भी रियल नंबर हो वो अपन ले सकते हैं। और वेरिएबल है, इसमें अपन कोई लिमिट नहीं होती है, एक्स ले सकते हैं, वाई ले सकते हैं, जेड ले सकते हैं। तो इसमें लिखेंगे no limit on the number of variable. अब ये है एक्सपोनेंट, इसमें सबसे बढ़िया कंडीशन है has to a whole number, इसमें होल नंबर होना चाहिए। तो होल नंबर अपना कहाँ से स्टार्ट होता है, जीरो से one two three so on infinity. अब इसमें एक्सपोनेंट में माइनस में नहीं होना चाहिए अपना, फ्रैक्शन में नहीं होना चाहिए, फ्रैक्शन अगर ये हुए तो अपना कोई भी इक्वेशन है वो पॉलिनोमियल नहीं होगी। जैसे अपन एक एग्जांपल लेते हैं रूट एक्स, इसको अपन क्या लिख सकते हैं, एक्स की पावर वन बाई टू। तो ये वन बाई टू है, ये फ्रैक्शन में है तो ये अपना पॉलिनोमियल नहीं होगा।
एक जैसे अपन x की पावर ज़ीरो, अब इसकी पावर ज़ीरो है तो ये अपना पॉलिनोमियल होगा। कैसे होगा? क्योंकि ये होल नंबर है ज़ीरो से लेके वन टू थ्री इन्फिनिटी तक। और एक एग्जाम्पल है x की power one by two minus का। अब ये माइनस में है तो ये भी अपना पॉलिनोमियल का एग्जाम्पल नहीं है। अब अपने इस एग्जाम्पल में टू एक्स की पावर थ्री, ये पावर थ्री क्या है? ये अपनी डिग्री है। जो जिस इक्वेशन में हाईएस्ट पावर होगी वो उसकी हाईएस्ट डिग्री होगी। जैसे अपन इसमें वन बाई वन करके समझते हैं, डिग्री वन, अगर किसी भी इक्वेशन की डिग्री वन होगी तो वो लीनियर इक्वेशन होगी। लीनियर इक्वेशन, इसका एग्जाम्पल है अपना x plus two. जिस इक्वेशन की अपनी डिग्री टू होगी वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अब इसका एग्जाम्पल अपना two x square plus five x plus four. अगर डिग्री थ्री होगी अपनी, उसको अपन क्यूबिक इक्वेशन बोलेंगे, क्यूबिक इक्वेशन। इसका एग्जाम्पल है three x cube plus two x square plus five. अब इन सब इक्वेशन में अपन ग्राफ के थ्रू जीरोज की वैल्यू की बात करेंगे। तो सबसे पहले जीरोज क्या होता है पॉलिनोमियल्स में, वो निकालेंगे अपन। जैसे ये अपनी इक्वेशन है x plus two linear equation, इसमें x की अपन क्या वैल्यू रखेंगे कि इस इक्वेशन की वैल्यू अपनी जीरो हो जाए। तो यहाँ पे अपन माइनस टू लेंगे x की वैल्यू, तो इस इक्वेशन की वैल्यू जीरो हो जाएगी। तो आगे समझते हैं इसको अपन। ये अपना है जीरोज ऑफ पॉलिनोमियल्स। तो इसमें a zero of a polynomial in the value of the variable for which the value of polynomial becomes zero. अब इसमें अपन एक लीनियर इक्वेशन का एग्जाम्पल लेंगे x plus five. इस x की अपन क्या वैल्यू रखेंगे जिससे इस इक्वेशन की वैल्यू जीरो हो जाएगी। तो अपन यहाँ पे माइनस फाइव लेंगे तो इक्वेशन की वैल्यू अपने जीरो हो जाएगी। अब अपन इसमें आगे और स्टडी करते हैं, ग्राफ के थ्रू इन जीरोज की वैल्यू निकालेंगे वन बाई वन करके, लीनियर इक्वेशन में, क्वाड्रेटिक और क्यूबिक में, तीनों में। तो अपन सबसे पहले लीनियर इक्वेशन लेंगे, geometrical meaning of zeros of polynomials. इसमें अपन सबसे पहले लीनियर इक्वेशन लेंगे। तो लीनियर इक्वेशन अपन ले रहे हैं y equal to two x minus three. अब इसमें अपन एक ग्राफ को ड्रॉ करेंगे। तो सबसे पहले x और y की वैल्यू अपन इसमें X की वैल्यू रखेंगे तो y की वैल्यू अपने पास आएगी। ये अपन एक टेबल बना लेते हैं, उससे फिर ग्राफ को ड्रॉ करेंगे और उसके बाद में उसमें जीरोज की वैल्यू निकालेंगे। अब जीरोज की वैल्यू अपन कैसे निकालते हैं कि जो ग्राफ अपनी एक्स अक्ष पॉइंट पे जितनी बार भी उस रेखा को कट करेगा वो उतने ही अपने जीरोज की वैल्यू होगी उसमें। अपन ग्राफ के थ्रू बात करेंगे। तो सबसे पहले अपन x की वैल्यू जीरो रखते हैं, तो यहाँ पे अपन x equal to zero, y equal to two into zero minus three, तो ये two into zero zero minus three y की वैल्यू, तो यहाँ पे माइनस थ्री। अब इसमें वन लेंगे अपन, तो x equal to one, y equal to two into one minus three, तो ये माइनस वन आ जाएगी इसकी वैल्यू, यहाँ पे माइनस वन। अब ऐसे ही अपन x की वैल्यू टू रख के सोल्व करेंगे इसको, तो अपनी y की वैल्यू वन आ जाएगी। अब अपन ग्राफ को ड्रॉ करते हैं। अब ये अपना ग्राफ है। अब इसमें अपन सबसे पहले ये अपनी x अक्ष है और ये y अक्ष है, इसमें अपन इन पॉइंटों को ड्रॉ करेंगे तो x और y की वैल्यू जीरो और माइनस थ्री लेंगे अपन, तो x पे तो अपना जीरो यहाँ पे, y equal to minus three, तो यहाँ पे माइनस थ्री, तो ये पॉइंट अपना यहाँ पे आएगा, तो जीरो और माइनस थ्री। अब सेकंड में अपन वन और माइनस वन लेंगे, तो वन तो अपना यहाँ पे है और माइनस वन यहाँ पे, तो वन और माइनस वन। अगला पॉइंट है अपना टू और वन, तो इस पे तो टू और y पे अपनी वन, तो ये वैल्यू यहाँ पे आएगी टू और वन। अब इस ग्राफ को अपन ड्रॉ करते हैं, ये अपनी लाइन, अब ये लाइन एक्स अक्ष को इस पॉइंट पे कट कर रही है और वन बार कट कर रही है ये, तो इस linear equation y equal to two x minus three के जीरोज की संख्या वन होगी। अब इसमें अपन नेक्स्ट क्वाड्रेटिक इक्वेशन को लेकर सोल्व करते हैं उसको, उसमें भी जीरोज की वैल्यू की बात करेंगे। क्वाड्रेटिक इक्वेशन की बात करते हैं, y equal to x square minus three x minus four. अब इसमें अपन x और y की वैल्यू पुट करके ये टेबल ड्रॉ करेंगे, उसके बाद में अपन इस ग्राफ के थ्रू जीरोज की बात करेंगे। अब यहाँ पे इसकी पावर टू है, तो इसमें अपने मैक्सिमम टू जीरोज वैल्यू आएगी और मिनिमम अपना वन जीरो भी हो सकता है इसमें, और क्यूबिक में मैक्सिमम अपना थ्री होगा और मिनिमम अपना टू वन हो सकते हैं उसमें। तो इसमें अपन कैसे निकालते हैं? अपन सबसे पहले x equal to zero रखते हैं इसमें, तो ज़ीरो, तो y equal to यहाँ पे क्या होगा, तो x की वैल्यू ज़ीरो रखेंगे तब अपना ये x equal to zero, तो y equal to यहाँ पे ज़ीरो रखी, minus three into zero minus four, तो ये माइनस फोर रह जाएगा अपना, तो माइनस फोर, ये माइनस का फोर। अब ऐसे अपन हम वन ली x की वैल्यू, तो y equal to one का square minus three into one minus four, तो ये थ्री माइनस का और माइनस का फोर कितना हुआ सेवन, और यहाँ पे वन तो सिक्स माइनस के रह जाएंगे अपने पास। अब अपन माइनस वन लेंगे यहाँ पे x की वैल्यू, तो इसमें अगर माइनस वन पुट करेंगे अपनी तो y की वैल्यू अपने पास ज़ीरो आएगी। अब यहाँ पे x की वैल्यू अपन माइनस टू लेंगे तो माइनस टू का स्क्वायर ये फोर हो जाएगा, minus three into minus two तो माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे, ये सिक्स हो जाएगा और माइनस फोर, तो अपनी यहाँ पे वैल्यू आएगी सिक्स वाई की। अब अपन x equal to four लेंगे तो फोर का square minus four into three minus four, तो ये वैल्यू अपनी ज़ीरो आ जाएगी। अब ऐसे ही x की वैल्यू अपन फाइव लेंगे तो y की वैल्यू अपने पास क्या आएगी, तो फाइव रखेंगे इस इक्वेशन में, y equal to five का square minus three into five minus four, तो यहाँ पे वैल्यू अपनी y की आएगी सिक्स। अब अपने इस ग्राफ में ड्रॉ करेंगे इन पॉइंट्स को, तो ज़ीरो और माइनस फोर, तो ये अपनी एक्स अक्ष है और ये वाई एक्स है अपनी, तो ज़ीरो यहाँ पे और माइनस फोर ये इस पॉइंट, तो यहाँ पे अपन ड्रॉ करेंगे पॉइंट को ज़ीरो और माइनस फोर। सेकंड पॉइंट है वन और माइनस सिक्स, ये वन और ये माइनस सिक्स, तो ये पॉइंट यहाँ पे आएगा वन और माइनस सिक्स। अगला पॉइंट है माइनस वन और ज़ीरो, यहाँ पे माइनस वन और ज़ीरो इसी पॉइंट पे आएगा अपना, तो माइनस वन और ज़ीरो। नेक्स्ट पॉइंट है माइनस टू और सिक्स प्लस का, तो माइनस टू तो ये है और सिक्स कहाँ पे आएगा, ये वाला पॉइंट, तो माइनस टू और सिक्स ये पॉइंट आ गया अपना, माइनस का टू और सिक्स। नेक्स्ट पॉइंट है फोर और ज़ीरो, तो ये अपना फोर है और ज़ीरो इसी पे आएगा अपना, तो ये फोर और ज़ीरो। नेक्स्ट पॉइंट है फाइव और सिक्स, ये तो फाइव और यहाँ पे सिक्स, तो ये पॉइंट फाइव और सिक्स। अब इन पॉइंट्स को अपन ड्रॉ करेंगे, तो ड्रॉ कैसे करते हैं, यहाँ से अपन स्टार्ट किया ग्राफ को, तो ये पॉइंट्स को मिलाएंगे अपन, ये लाइन अपनी ड्रॉ हो गई। अब इसमें एक्स अक्ष को अपने कितने पॉइंट पे कट कर रहा है, तो एक पॉइंट तो ये रहा और एक ये, तो इसमें जीरोज की वैल्यू अपनी टू आएगी। Quadratic equation y equal to x square minus three x minus four, तो ये अपन ने सोल्व कर लिया इस ग्राफ के थ्रू। अब इसमें अपन नेक्स्ट क्यूबिक इक्वेशन की बात करेंगे। ये अपनी क्यूबिक इक्वेशन है y equal to x cube minus four x. इसमें x की वैल्यू लेके अपन y की वैल्यू को निकालेंगे, फिर ग्राफ में ड्रॉ करेंगे और उसके बाद में अपन जीरोज की वैल्यू को निकालेंगे। तो सबसे पहले अपन x equal to zero लेंगे, तो इस इक्वेशन में x equal to zero रखेंगे, y equal to zero minus four into zero equal to zero, तो y की वैल्यू भी जीरो आ जाएगी। अब x की वैल्यू अपन वन लेंगे, x equal to one, तो y equal to one की cube minus four into one equal to one minus four equal to minus का थ्री, तो ये माइनस का थ्री आ गया अपने पास। अब यहाँ पे माइनस वन लेंगे अपन x equal to, तो y equal to minus one की क्यूब, तो माइनस वन लेंगे अपन यहाँ पे, तो माइनस वन इसमें रखेंगे तो अपनी वैल्यू y की आ जाएगी थ्री। अब ऐसे ही अपन इसमें टू वैल्यू लेंगे x की, तो अपनी इसमें टू रखेंगे तो y की वैल्यू अपने पास जीरो आ जाएगी। अब x की वैल्यू माइनस टू लेंगे अपन यहाँ पे, तो इसकी वैल्यू अपनी जीरो आ जाएगी y की। अब इस ग्राफ में अपन ड्रॉ करेंगे पॉइंट्स को, जीरो जीरो अपना यहाँ पे है, जीरो जीरो। सेकेंड पॉइंट है वन और माइनस थ्री, ये वन और अपना ये माइनस का थ्री, तो वन और माइनस का थ्री। नेक्स्ट पॉइंट है माइनस वन और थ्री, तो माइनस वन और थ्री, ये अपना पॉइंट यहाँ पे माइनस वन और थ्री। नेक्स्ट पॉइंट है टू और जीरो, यहाँ पे टू और जीरो इसी पॉइंट पे आएगा अपना टू और जीरो। नेक्स्ट पॉइंट है माइनस टू और जीरो, तो माइनस टू और जीरो। अब इन सब पॉइंट को अपन मिलाएंगे तो अपना ग्राफ ड्रॉ हो जाएगा। यहाँ से स्टार्ट किया अपन ने, तो ये ग्राफ जैसे बन रहा अपना, ये बन गया। अब ये एक्स अक्ष पॉइंट्स को कितनी जगह कट कर रहा है, वन टू और थ्री, तो इस क्यूबिक इक्वेशन के जीरोज की वैल्यू होगी थ्री। अब इसमें अपन इस ग्राफ के थ्रू जीरोज की वैल्यू निकाल ली, तो इसमें मैक्सिमम होंगी ये तीन और मिनिमम अपनी कम भी हो सकती है इसमें। अब इसमें एक्सरसाइज 2.1 की बात करेंगे अपन, उस पर कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं, उनको और सॉल्व करते हैं।
अब अपना फर्स्ट क्वेश्चन है एक्सरसाइज 2.1 का। The graphs of y equal to px are given in following figure. For some polynomials px find the number of zeros of px is each case. जैसे ये फर्स्ट क्वेश्चन है अपना, ये अपन को ग्राफ दे रखा है। अब इसमें अपन को जीरोज की वैल्यू निकालनी है। तो जीरोज की कि एक्स एक्स को जिस पॉइंट पे अपना ग्राफ कट करेगा, जितने पार्ट्स में कट करेगा उसके उतने ही जीरोज के होंगे। तो ये अपना ऊपर से निकल रहा है, तो इस एक्स एक्स को कट नहीं कर रहा है, तो इसमें जीरोज की संख्या होगी जीरो, कोई भी जीरोज नहीं होंगे इसमें। अब जैसे सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं अपन, ये अपन को ग्राफ दे रखा है, ये अपना एक्स एक्स पॉइंट है, ये वाई एक्स है। वाई एक्स को नहीं देखना अपन को, एक्स एक्स को देखना है किस पॉइंट पे अपन को कट कर रहा है। तो ये अपना फर्स्ट पॉइंट तो ये रहा, यहाँ पे कट किया और इसमें है नहीं, तो अपने इसमें जीरोज की संख्या होगी वन। अब थर्ड क्वेश्चन पे चलते हैं अपन। तो ये अपना एक्स एक्स है, इस ग्राफ में अपना एक पॉइंट तो यहाँ पे कट कर रहा है एक्स एक्स को, सेकंड यहाँ पे कर रहा है, थर्ड यहाँ पे कर रहा है, तो इसमें अपने जीरोज की वैल्यू होगी थ्री। और अपने को वाई एक्स पे नहीं देखना है, ओनली एक्स एक्स पे देखना है। फोर्थ क्वेश्चन लेते हैं अपना। तो फोर्थ क्वेश्चन अपना ये ग्राफ दे रखा है अपने को। अब इसमें भी अपने को एक्स एक्स पॉइंट पे कहाँ कट कर रहा है, एक तो इस पॉइंट पे कट कर रहा है और एक इस पॉइंट पे कट कर रहा है, तो इसमें जीरोज की संख्या होगी टू। फिफ्थ क्वेश्चन है अपना, ये ग्राफ है अपना एक्स एक्स और ये अपना वाई एक्स है। तो इस पे अपन को देखना है एक्स एक्स पे किस पॉइंट पे कट कर रहा है, तो एक तो इस यहाँ पे और एक इस पॉइंट पे, एक ये और एक ये, तो ये वन टू थ्री और फोर, तो इसमें जीरोज की संख्या होगी फोर। अब अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें ये ग्राफ दे रखा है अपन को, इसमें एक्स एक्स को किस पॉइंट पे कट कर रहा है ये ग्राफ, तो वन टू थ्री, तो तीन पॉइंट पे कट कर रहा है। ये तो अपना वाई एक्स है, तो वाई एक्स अपन को देखना नहीं है, तो इसमें जीरोज की संख्या होगी थ्री। अपन को ओनली एक्स एक्स पे अपन को देखना है कि किस पॉइंट पे अपना ग्राफ कट कर रहा है, उतने ही पॉइंट अपने जीरोज होंगे। गाइज वीडियो कैसा लगा इसको लाइक और शेयर करें। इससे आगे का पार्ट अपन नेक्स्ट वीडियो में करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जिससे आने वाले न्यू वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। Thank you.